जय हिंद। आज के समय में दोस्तों हम सभी लोग बहुत ही टेंशन डिप्रेशन में रहते हैं। बहुत सारा हताशा निराशा हमारे जीवन में घेर चुका है। कैसे इनसे बाहर निकला जाए, इसका देखिए उपाय बहुत सारे लोग बताते हैं। बहुत सारे आपको डॉक्टर के पास इसका इलाज है, बहुत सारे लोग आपको कंसल्टेंसी खुला हुआ है जहाँ पे आपको लोग बताएंगे कि किस तरह से आप अपने जीवन में बेहतर कर सकते हैं, किस तरह से आप अपने जीवन को, जीवन में जो टेंशन है, डिप्रेशन है, उससे बाहर निकल सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है कि आप देखिए, बुक जब हम लोग स्वाध्याय स्वाध्याय करते हैं, जब हम लोग स्टडी करते हैं, जब हम लोग अच्छे अच्छे बुकों को जब पढ़ते हैं, तो उससे हमारे अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे विचार जाते हैं और वो विचार हम हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है। हम लोग कोई अगर कोई बात बोल रहा है तो दूसरे व्यक्ति से हम लोग कम प्रभावित होंगे, जितना कि जो एक इंटरनल जो मोटिवेशन है, जब तक हम लोग अंदर से प्रभावित नहीं होंगे। और वो अंदर से प्रभावित कैसे होंगे, तो अंदर देखिए टेंशन और डिप्रेशन में हम लोग कैसे रहते हैं, क्योंकि कोई गलत विचार या कोई डर, कोई भय हमारे दिमाग में घूमते रहता है, बार बार वो विचार आता है, बार बार वो विचार हमें डराते रहता है, जबकि उसका कोई अस्तित्व नहीं है, लेकिन वो विचार बार बार घूमते रहता है दिमाग में, जिसके कारण हम डर जाते हैं। अब इस डर को कैसे भगाया जाए, तो इसका जो एक सबसे जो एक अच्छा उपाय जो मुझे लगता है कि बुक्स है। बहुत सारे ऐसे लोगों का जो बुक लिखा हुआ है जिसे आप पढ़ कर आप अपने विचार को बदल सकते हैं, और वो विचार फिर जो आपके अंदर जो डर है, जो आपके अंदर भय है, जो समस्या ला रही है, उसको आप दूर कर सकते हैं। तो इसी बीच एक जो सबसे अच्छा बुक, जो एक सबसे अच्छे जो कवि जो है एक बिहार के रामधारी सिंह दिनकर, ये बिहार के कवि रह चुके हैं, जिसका यहाँ पे इमेज आप देख रहे हैं, फोटो उनका। रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा बहुत सारा बुक्स लिखा गया, बहुत सारा पोएम लिखा गया है। उस पोएम का अगर आप कोई भी लाइन अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप अपने जीवन में बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। तो जो उनका सबसे अच्छा जो कोटेशन है आपके सामने है यहाँ पे, हम लोग इसको देखेंगे और किस तरह से ये मात्र ये जो पांच लाइन है हमारे जीवन को, ये पांच छः लाइन है हमारे जीवन को बदल देगा। इसे जब भी आप पढ़ेंगे, आप अपने सामने इसे दीवार पर चिपका लें ये लाइन को लिख कर, और बार बार इसे जब आप पढ़ेंगे आपके अंदर एक बहुत एक मोटिवेशन आएगा, आपके अंदर का जो डर है वो खत्म होगा। ये समस्या तो आता है हमारे जीवन में, समस्या का आना एक पार्ट ऑफ लाइफ है, लेकिन उसे कैसे सॉल्व किया जाए ये आर्ट ऑफ लाइफ आपको आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे लाइन क्या है, सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सुरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं। देखिए विपत्ति तो आएगा ही, जो समस्या है वो आएगा ही। वही ये लाइन है कि सच है विपत्ति जब आती है, विपत्ति तो आएगा, समस्या आएगा, आपको परेशान करेगा, लेकिन क्या बता रहे हैं कि कायर को ही दहलाती है। जो कायर होगा उसको दहलाएगा, जो वीर होगा, जो सुरमा होगा, जिस, जिसके अंदर कॉन्फिडेंस होगा, उसे नहीं डरा सकती है।
अब कायर को ही दहलाते, सुरमा नहीं विचलित होते। जो सुरमा लोग होते हैं वो कभी विचलित होने नहीं होते और क्षण एक नहीं धीरज खोते। आपको देखिए, हमेशा जब भी समस्या आए तो आपको एक पेशेंस रखना है, आपके अंदर धैर्य होना चाहिए। क्योंकि देखिए, कोई भी चीज़ एक घटना है वो घटित होगा ही, एक समय होता है, एक समय के बाद वो चीज़ खत्म होगा। सुख भी है तो वो एक समय के बाद खत्म होगा, दुख भी है तो एक समय के बाद खत्म होगा। तो वही यहाँ पे बता रहे कि क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं। जो भी समस्या जो हमारे जीवन में वो सबको गले लगाते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। हम लोग अगर समस्या से अगर भागेंगे तो और समस्या हमारे पीछे पीछे आएगा, लेकिन समस्या को हम लोग को क्या करना है, फेस करना है। जैसे यहाँ पे एक छोटी सी कहानी मुझे याद आ रही है। स्वामी विवेकानंद एक बार क्या हुआ कि एक जंगल के रास्ते से जा रहे थे, कुछ बंदरों ने उन्हें पीछा किया उनका। वो बंदर के डर से, जो छोटे छोटे जो बंदर होते काफ़ी चिढ़ाते हैं, डराते हैं, और वो डर कर भागने लगे। और भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, बंदर उनका पीछा कर रहा है। जैसे ही कुछ देर भागते हैं तो एक व्यक्ति देखता है कि अरे ये तो हत, मतलब काफ़ी मजबूत आदमी है और ये बंदर से भाग रहा है। तो स्वामी विवेकानंद को आदमी बोलता है क्या रुको, तो बोल रहे हैं कि नहीं हम नहीं रुक सकते, बंदर आ रहा है, डरा रहा है। तो बोलते हैं कि तुम रुको, उन्हें मतलब एक तरफ एक बार उनके तरफ फेस करके तुम उसको डराओ। तो जैसे विवेकानंद वहाँ पे रुकते हैं और रुक कर बंदर के तरफ और झुक कर उसको डरा डराते हैं। जैसे ही विवेकानंद रुकते हैं सारे बंदर रुक जाते हैं और बंदर फिर वापस की ओर भागने लगते हैं। तो यहाँ पे कहने का मतलब कि समस्या आपके जीवन में आएगा, हमारे जीवन में आता है, लेकिन हमें समस्या से भागना नहीं चाहिए, समस्या को फेस करना चाहिए, समस्या को सुलझाने का प्रयास करना चाहिए। वही आप लिख रहे हैं कि विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। अब किसी तरह का जो समस्या है, चाहे वो रास्ता क्यों ना कठिन हो, लेकिन उसमें भी वो राह बनाते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशनल, बहुत ही अच्छा लाइन है। मतलब जितना भी रामधारी सिंह दिनकर का ये जो कवि का जो लिखा हुआ है लाइन, उसमें सबसे अच्छा ये लाइन है कि सच्चा विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। I hope आप ये रश्मिरथी बुक का एक पार्ट है छोटा सा, आप उसे पढ़ेंगे और आपको बहुत यहाँ से मोटिवेशन मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।